नमस्कार, आप सभी का Filmy vrittant पर स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सनी देओल और Sanjay Dutt द्वारा अभिनीत Krodh फिल्म से संबंधित ढेर सारे unknown facts, budget, box office collection और इस फिल्म के कलाकारों के बारे में। तो आप लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन है कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा दें और इस वीडियो के अंत तक बने रहें, क्योंकि इस वीडियो में आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग बातें जानने को मिलेंगी। Krodh एक एक्शन, क्राइम और ड्रामा से भरपूर फिल्म है जिसे रिलीज किया गया था 23 मार्च 1990 को। इस फिल्म में अपने अभिनय का जलवा बिखेरा था Sanjay Dutt, Sunny Deol, Amrita सिंह, सोनम, Anupam Kher, Amitabh bachchan, Paresh Rawal, जगदीप, रोहिणी, पल्लवी जोशी, अनंग देसाई, दीपक तिजोरी, विक्रम गोखले, यशवंत दत्त, भरत कपूर इत्यादि। इस फिल्म को डायरेक्ट किया था शशिलाल नायर ने, जिन्होंने साल उन्नीस सौ सत्तासी में आई परिवार, साल उन्नीस सौ बानवे में आई अंगार, साल 2001 में आई वन टू का फोर जैसी बेहतरीन फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके हैं। इस फिल्म को प्रोड्यूस किया था पप्पू वर्मा ने। इस फिल्म की कहानी लिखी थी विकास आनंद और राजीव कौल ने। डायलॉग्स लिखे थे ललित महाजन ने। इस फिल्म में म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। लिरिक्स लिखे थे अनजान ने। इस फिल्म में कुल चार गाने रखे गए थे जिनको अपनी मधुर आवाज़ से सजाया था मोहम्मद अजीज और अमित कुमार ने। इन गानों के बोल थे ना फनकार तुस्सा तेरे बाद आएगा, पहली बार तेरे मंदिर में, तेरा भगवान रखवाला, बॉम्बे बॉम्बे इत्यादि। इस फिल्म में एक भी लव स्टोरी गाना नहीं था। जितने भी गाने थे वह अर्थ से भरपूर गाने थे जिन्हें लोगों के द्वारा बेहद पसंद किया गया था और इन गानों को आज भी लोग सुनना पसंद करते हैं। अब जान लेते हैं इस फिल्म की बजट और box-office परफॉर्मेंस के बारे में। Krodh फिल्म का बजट था दो लाख पैंतालीस हजार रुपये। इस फिल्म ने भारत में तीन करोड़ छह लाख रुपए की कमाई की थी। आपको बता दें कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन छह लाख रुपए की कमाई की थी, वहीं अपने पहले हफ्ते में छत्तीस लाख रुपए की कमाई की थी, जबकि इस फिल्म ने दुनिया भर में पाँच करोड़ रुपए की कमाई की थी और box-office पर Krodh एक एवरेज फिल्म साबित हुई थी। दो घंटे तिरालीस मिनट लेंथ की इस फिल्म को आईएमडीबी पर दस में से पाँच दशमलव एक रेटिंग मिली हुई है। आइए जान लेते हैं इस फिल्म से संबंधित ढेर सारे Unknown facts और box-office परफॉर्मेंस के बारे में। फैक्ट नंबर एक, Krodh साल उन्नीस सौ नब्बे में कमाई करने के मामले में तेईसवें नंबर पर थी। आपको बता दें कि साल उन्नीस सौ नब्बे में सबसे ज़्यादा कमाई करने के मामले में पहले नंबर पर थी आमिर खान और माधुरी दीक्षित की दिल, जिसने दस करोड़ रुपए की कमाई की थी। दूसरे नंबर पर थी सनी देओल की घायल, जिसने नौ करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की थी। तीसरे नंबर पर थी अमिताभ बच्चन की आज का अर्जुन, जिसने सात करोड़ रुपए की कमाई की थी। चौथे नंबर पर थी अमिताभ बच्चन और मिथुन चक्रवर्ती की अग्निपथ, जिसने पाँच करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी। और पांचवें नंबर पर थी अनिल कपूर की किशन कन्हैया, जिसने पाँच करोड़ रुपए की कमाई की थी। फैक्ट नंबर दो, इस फिल्म में डायरेक्टर शशिलाल नायर ने एक जेल के सीन को रियल जेल में कैदियों के बीच शूट किया था, जिसे बेलगांव जेल कर्नाटक में शूट किया गया था। इसके अलावा इस फिल्म की शूटिंग कोडाई कनाल तमिलनाडु और मुंबई महाराष्ट्र में किया गया था। फैक्ट नंबर तीन, इस फिल्म के निर्माण के दौरान फिल्म के प्रोड्यूसर पप्पू वर्मा और डायरेक्टर शशिलाल नायर के बीच कई मतभेद थे, पहले पप्पू वर्मा इस फिल्म को खुद डायरेक्ट करना चाहते थे, लेकिन Sanjay Dutt ने जोर देकर कहा कि इसे शशिलाल नायर को डायरेक्ट करनी चाहिए, इसलिए फिल्म की शूटिंग में थोड़ी देरी भी हुई। फिर शशिलाल नायर को डायरेक्शन की जिम्मेदारी सौंपी गई, जिससे पप्पू वर्मा नाराज हो गए और उन्होंने शशिलाल नायर का नाम फिल्म के क्रेडिट से हटाने की धमकी भी दी थी। फैक्ट नंबर चार, इस फिल्म में पहले सोनम की भूमिका के लिए जूही चावला को साइन किया गया था, लेकिन कुछ समस्याओं की वजह से फिर उनकी जगह संगीता बिजलानी को ले लिया गया, लेकिन फिर संगीता बिजलानी को भी बदल दिया गया और अंततः आखिर में सोनम को साइन किया गया था। फैक्ट नंबर पाँच, अमृता सिंह इस फिल्म में अपनी भूमिका को लेकर काफ़ी दुखी थीं। इस फिल्म के निर्माण के बाद उन्होंने दावा किया था कि उन्हें जो पहले सुनाया गया था उसे फिल्म में प्रतिपादित नहीं किया गया। वह जोर देकर कहती रही कि उन्हें एक विशेष उपस्थिति के साथ फिल्म में जोड़ा जाए, हालांकि उनकी बात को कोई नहीं सुना। फैक्ट नंबर छः, प्रसिद्ध अभिनेता दीपक तिजोरी ने दावा किया था कि फिल्म के डायरेक्टर शशिलाल नायर ने उनके साथ कई दृश्यों की शूटिंग किया, लेकिन फिर पप्पू वर्मा ने पदभार संभाला, जिससे चीज़ें बदल गई। जब दीपक तिजोरी ने इस फिल्म की डबिंग करने के लिए गए तो उन्हें महसूस हुआ कि पूरी फिल्म में उनकी बस एक ही लाइन है। उन्होंने आरोप लगाया कि उनके रोल को काट दिया गया, हालांकि यह दीपक तिजोरी की पहली उल्लेखनीय भूमिका थी। फैक्ट नंबर सात, अमिताभ बच्चन की तस्वीर फिल्म Krodh के सभी वी एच एस वीडियो कवर पर थी। फिल्म के निर्माताओं ने जनता को बेवकूफ़ बनाने के लिए ऐसा किया था, जिसे लोग समझे कि अमिताभ की फिल्म में पूरी भूमिका है, जबकि अमिताभ बच्चन सिर्फ इस फिल्म के एक गाने में दिखाई दिए थे। लेकिन यह चाल विदेशी बाजारों में काम किया, क्योंकि पहले इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी कि लोग जान सकें कि कौन सा हीरो इस फिल्म में है और किसकी कितनी भूमिका है। इसलिए लोगों ने Krodh के वीडियो को यह सोचकर किराए पर लिया कि अमिताभ फिल्म में मुख्य भूमिका में है। फैक्ट नंबर आठ, Sunny Deol और Sanjay Dutt की यह एक साथ पहली फिल्म थी। Krodh फिल्म के बाद Sunny Deol और Sanjay Dutt ने तीन और फिल्मों में एक साथ काम किया है, जिसमें साल उन्नीस सौ इक्यानवे में आई योद्धा, साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई क्षत्रिय और साल दो हज़ार तेरह में आई जिला गाजियाबाद शामिल हैं। फैक्ट नंबर नौ, इस फिल्म का मोहम्मद अजीज के द्वारा गाया गया गाना ना फनकार तुस्सा तेरे बाद आएगा, जिसे अमिताभ बच्चन पर फिल्माया गया है। इस गाने से महान गायक मोहम्मद रफ़ी को श्रद्धांजलि दी गई है। यह गाना विशेष रूप से मोहम्मद रफ़ी को श्रद्धांजलि देने के लिए ही फिल्म में रखा गया है। फैक्ट नंबर दस, Krodh नाम की एक फिल्म साल 2000 में भी आई थी, जिसमें सुनील शेट्टी और रंभा मुख्य भूमिका में थे, जिसका डायरेक्शन और प्रोडक्शन अशोक होंडा ने किया था। मित्रों, आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।